Very good morning students. As you all know, हम लोग डिस्कस कर रहे हैं non conventional sources of energy, जिसमें हमने लास्ट वीडियो में solar energy and advantages and disadvantages ये सारी चीज़ें पढ़ ली थी। आज हम एक स्टेप और आगे जाएँगे, विंड एनर्जी के बारे में बात करेंगे, उसके एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस के बारे में बात करेंगे। और हाँ, बहुत छोटे-छोटे टॉपिक्स बचे हैं जिनको अब वीडियोस में कवर करना है। आने वाले फर्दर जितने भी टॉपिक्स हैं सब छोटे-छोटे हैं, हमें बस थोड़ी सी डेफिनेशंस देखनी है, एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस, एक प्रोसेस देख लेनी है, दैट्स इट. ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। क्या है, जैसा कि नाम से ही आपको पता चल रहा है, विंड एनर्जी यानी कि हवा से जो एनर्जी हम बनाते हैं उसको हम विंड एनर्जी या फिर विंड पावर कहते हैं। यहाँ पर आप डेफिनेशन देख लीजिए। As the name suggests, wind energy और wind power is the process whereby wind is used to generate electricity. ठीक है, हवा से बिजली बनाने की जो प्रक्रिया है उसी को हम विंड एनर्जी कहते हैं। अब कैसे बनती है, देखिए बड़े-बड़े पंखे लगे होते हैं, आपने देखे होंगे फिल्मों में या फिर कभी आप किसी सी साइड पर गए होंगे तो देखे होंगे, बहुत ही ज्यादा बड़े-बड़े फैन लगे होते हैं। ठीक है, उनको विंडमिल बोला जाता है। तो वो जब घूमते हैं ना तो उनके अंदर की मशीन भी घूमती है और वो मशीन क्या करती है, हवा की काइनेटिक एनर्जी को मैकेनिकल पावर में कन्वर्ट करती है और बाद में हम उसको कन्वर्ट कर सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी में। ठीक है, तो जो हवा से हम इलेक्ट्रिसिटी बनाते हैं उसको हम विंड एनर्जी या फिर विंड पावर कहते हैं। क्लियर? एडवांटेजेस पढ़ना है हमको। देखिए पहला एडवांटेज क्या है, wind is a reliable and infinite renewable energy resources. हवा कभी खत्म तो होनी नहीं है, ठीक है ना, हवा हमेशा अवेलेबल रहेगी और जब तक हवा मूव करती रहेगी तब तक हम बार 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 विंड एनर्जी को रिन्यू कर सकते हैं, वो कभी भी खत्म होने वाली एनर्जी नहीं है। ठीक है, दूसरा है wind energy is cost effective, बहुत ज्यादा महँगी नहीं है, प्राइजेस आर ड्रॉपिंग स्टिल. ठीक है, जैसे जैसे ज्यादा लोग इसको यूज करने लगेंगे, जैसे जैसे ये पॉपुलर होती जाएगी, वैसे वैसे ही इसके जो कॉस्ट है वो और ज्यादा कम हो जाएँगे और अभी भी बहुत ज्यादा कॉस्ट इफेक्टिव है, बहुत ज्यादा कॉस्टली नहीं है। ठीक है, उसके अलावा थर्ड नंबर, किसी भी तरह का कार्बन डाइऑक्साइड या किसी भी तरह का पॉल्यूशन नहीं रिलीज होता है जैसा कि फॉसिल फ्यूल में होता है, यानी कि ये क्लीन एनर्जी है। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं, few running cost when the turbines are up and running. देखिए रनिंग कॉस्ट, इसको जो भी हमारी मशीनरी है उसको चलाने की कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा नहीं है। ठीक है, एक बार आपने इंस्टॉल भी करा लिया तो उसको मेंटेन करने में भी बहुत ज़्यादा पैसा खर्च होने वाला नहीं है, ठीक है, यानी कि हमें कम पैसे में काम चल जाएगा। Offshore wind farm can take advantage of offshore wind flow without affecting the landscape view. Offshore का मतलब जो आप कह सकते हैं समंदर से थोड़ा सा डिस्टेंस पर, ओशन से थोड़ा सा दूर, फार अवे जो विंड मिल होते हैं, तो हवा तो वहाँ पर भी चलती है, वो उसका भी एडवांटेजेस ले सकते हैं, ठीक है, उसे किसी भी तरह का फर्क पड़ने वाला है नहीं। डिसएडवांटेजेस की बात करें, wind energy can be unpredictable as the amount of electricity generated is dependent on the speed and direction of the wind. देखिए विंड एनर्जी रिलायबल है, ठीक है, बट बहुत ज्यादा रिलायबल नहीं है क्योंकि अनप्रिडिक्टेबल है। हवा चलेगी या नहीं चलेगी हमें नहीं पता, है ना। हवा भाई कभी चलती है कभी नहीं चलती है, तो ये अनप्रिडिक्टेबल है। अब जाहिर सी बात है अगर हमें इलेक्ट्रिसिटी चाहिए और हवा चल ही नहीं रही है तो हम कैसे जनरेट करेंगे, ठीक है। और कभी हमारे पास स्टोरेज कैपेसिटी नहीं है बट हवा चल रही है तो भी हम उसे कैसे स्टोर करेंगे। तो पूरी तरह से रिलायबल नहीं है, हम इस पर पूरी तरह से डिपेंड नहीं रह सकते क्योंकि ये बहुत ही अनसर्टेन, अनप्रिडिक्टेबल है, ठीक है। Wind farms can affect the visual appearance of the landscape. देखिए जो विंड फार्म्स हैं उनको जब हम लगाते हैं तो वो पूरी तरह से लैंडस्केप का जो क्या कह सकते हैं, विजुअलाइजेशन है उसको चेंज कर देते हैं। मान लीजिए कि कहीं पर एक खुला मैदान है, नीला समंदर दिख रहा है, बीच में आप बड़े-बड़े पंखे लगा देंगे तो जाहिर सी बात है लगाने के बाद भी वो खूबसूरत दिखेगा, लेकिन वो पूरी तरह से नेचुरल नहीं दिखेगा, ठीक है। तो जाहिर सी बात है कि वो लैंडस्केप का जो व्यू है, जो ब्यूटी है, उस पर थोड़ा सा असर पड़ेगा, निगेटिव इम्पैक्ट पड़ेगा। तो ये भी एक इसका डिसएडवांटेजेस है। Wind turbines can damage the habitats of birds and marine life. Wind turbines क्या कर सकते हैं, अगर आसपास से कोई पक्षी या कोई बर्ड उड़ के जाता है तो वो उससे टकरा के मर सकता है, ठीक है। कभी-कभी विंड मिल को हम ओशन के अंदर भी कम गहराई वाली जगहों पर लगा देते हैं, सी के अंदर, और वहाँ अगर तेज हवा या तूफान के चलते, या फिर जैसे अभी आजकल, अ, अभी कुछ दिनों पहले साइक्लोन आया था, ठीक है ना, टोटे, वैसा कोई साइक्लोन आता है और वो टूट के गिर जाते हैं, तो उनके गिरने से जो नीचे मछलियाँ हैं या कोरल हैं उनको भी इफेक्ट पड़ सकता है, मरीन लाइफ को भी इफेक्ट पड़ सकता है। नेक्स्ट क्या है, wind farm can be expensive to construct. इनको बनाना, जैसे कि मैंने कहा कि ये बहुत सस्ती बिजली पड़ती है, इलेक्ट्रिसिटी यानी कि विंड एनर्जी बहुत सस्ती है, लेकिन एक बार जब आप फार्म पर कंस्ट्रक्शन करा रहे होंगे, इंस्टॉलेशन करा रहे होंगे, तो one time investment is very high, ठीक है, तो not everyone can afford, ठीक है।
देख लेते हैं। Process of generating wind electricity. अब यहाँ पर देखिए क्या है, ये एक विंड मिल है, एक बड़ा सा पंखा है और जब हवा चलती है तो ये घूमता है, ठीक है, इस तरह से ये घूमता है। जब ये घूमता है तो इसके नीचे ये टरबाइन लगा हुआ है, ठीक है, ये भी घूमता है। आपने अपने घर के पंखों में देखा होगा पंखे और पीछे एक, थोड़ा सा बल्जेस वाली मशीन लगी होती है, तो ये टरबाइन है, ये टरबाइन घूमती है। टरबाइन घूमने के बाद जो भी एनर्जी हम जनरेट करते हैं वो यहाँ पर जाती है, ठीक है ना। और यहाँ से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करने के बाद हम उसको ट्रांसफार्मर में, देन उसके बाद जहाँ कहीं भी सप्लाई करनी होती है वहाँ तक सप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए घर में बिजली पहुँचा दी गई। तो ये बहुत ही सिंपल सा प्रोसेस है, ठीक है। तो आज के वीडियो में thank you so much. Next video में हम नेक्स्ट टॉपिक की बात करेंगे, ठीक है। तब तक आप घर पर रहिए, सुरक्षित रहिए, अपना और अपनों का ख्याल रखिए। Thank you so much.